आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं सोमवार यानी कि 11 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित होता है। पंचांग एक संस्कृत का ही शब्द है जिसके शाब्दिक अर्थ होते हैं पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए हमें जरूरत होती है एक अच्छे मुहूर्त की, और एक अच्छे मुहूर्त का चयन हम एक अच्छे पंचांग को देखकर ही कर सकते हैं जिसमें इन सभी चीजों की जानकारी जो है बिल्कुल सटीकता से दी गई हो। तो इन्हीं सभी चीजों की संपूर्ण और सटीक जानकारी जो कि सोमवार 11 सितंबर 2023 के लिए मैं आपके लेकर उपस्थित हूं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका आज जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देख रहे हैं यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के इनकी मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूं। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं सोमवार 11 सितंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, कली संवत 5125, माह भाद्रपद माह, पक्ष कृष्ण पक्ष, ऋतु वर्षा ऋतु, आयन दक्षिणायन। तिथि आज की द्वादशी रहने वाली है, रात्रि के बारह बजकर इक्कीस मिनट तक। तदुपरांत त्रयोदशी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र पुष्य रहने वाला है रात्रि के नौ बजकर छियालीस मिनट तक। तदुपरांत अश्लेषा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण आज कौलव रहेगा दिन के ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक। तदुपरांत तैतिल करण आरंभ होगा जो कि रात्रि के बारह बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत गर करण आरंभ होगा। योग आज का रहेगा परिघ। परिघ योग रात्रि के दो बजकर अट्ठावन मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत शिव योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल की बात करें, दिशाशूल आज पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा आरंभ करने से आज बचना चाहिए क्योंकि यहाँ पे नुकसान हो सकता है। अगर आपका हर रोज का यात्रा ही पूर्व दिशा में होता है, जैसे ऑफिस है, तो, तो कोई बात नहीं है, लेकिन किसी खास प्रयोजन से आज ही जा रहे हैं तो ऐसे यात्रा को अवॉइड करना चाहिए। शुभ खाद्य ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि आज सोमवार है, तर्पण देकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य बनेंगे। चंद्र राशि कर्क रहने वाली है। आज जिनका भी जन्म होगा उन सबकी राशि जो है वो कर्क ही रहेगी। व्रत त्योहार में ऐसा कुछ तो नहीं है, लेकिन सर्वार्थ सिद्धि योग रात्रि के नौ बजकर छियालीस मिनट तक आज रहने वाला है।
सूर्य राशि सिंह राशि, सूर्य नक्षत्र पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र, सौरमा भाद्रपद माह रहने वाला है। आइए भी एक नजर आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर डालें। सूर्योदय सुबह के छह बजकर तीन मिनट पे होगा, सूर्यास्त शाम के छह बजकर इकतीस मिनट पे, चंद्रोदय रात्रि के तीन बजकर तेईस मिनट पर और चंद्रास्त शाम के चार बजकर पैंतालीस मिनट पे होने वाला है। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए भी एक नजर आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर डालें। आज का शुभ समय सुबह के नौ बजकर दस मिनट से लेकर दिन के दस बजकर चौवालीस मिनट तक। चर समय आज का दिन के एक बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर चौबीस मिनट तक। लाभ समय दिन के तीन बजकर चौबीस मिनट से लेकर शाम के चार बजकर अट्ठावन मिनट तक। अमृत समय आज का सुबह के छह बजकर तीन मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए भी एक नजर आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर डालें। राहु काल एक अशुभ समय होता है, रहने वाला सुबह के सात बजकर सैंतीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर दस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल आपको बचना चाहिए। गुलिक काल की बात करें तो ये एक शुभ समय होता है, रहने वाले दिन के एक बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर चौबीस मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य आरंभ करेंगे तो उसमें आपको असफलता लग सकती है। प्रदोष काल शाम के छह बजकर इकतीस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर पचास मिनट तक। निशित काल रात्रि के ग्यारह बजकर चौवन मिनट से लेकर रात्रि के बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त दिन के ग्यारह बजकर बावन मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर बयालीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त भी एक शुभ मुहूर्त होता है, इसमें भी कोई नया कार्य आप आरंभ कर सकते हैं। विजय मुहूर्त आज का दिन के दो बजकर बाईस मिनट से लेकर दिन के तीन बजकर बारह मिनट तक। गौदली मुहूर्त शाम के छह बजकर उन्नीस मिनट से लेकर शाम के छह बजकर तैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त आज का सुबह के चार बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह के छह बजकर चार मिनट तक रहने वाला है। तो मित्रों, यहाँ मैंने आपको आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग बताया है। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म-शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।